नमस्कार सत्स्रिया काल जागो पंजाब इस ताड़ा स्वागत असी नौर्थ अमेरिका दे गलोबल पंजाब अते जॉर्प दे संगत टेली विजन दे दर्शक अधावी स्वागत कर दें कर दोस्तों तुसी हों तक अपण इस हरमन प्यारे प्रोग्रम विच नो सुनिया हूँना थाचस्ि अषिणिया उच्चिया सुचिया नहीं सगो अंतरास्टी द देश दा चंडा गढड़ चुकियां नि stop खेड़ा वेज तुसी पार्त दे इर्फान ब्रदर्द आस्ट्रेलिया दे वाग ब्रदर्द अते अमेर्का दियां विलियंजम पैना दा नाम जुरूर सुने आने पर कदे गोईल सिस्टर दा नाम सुने जी सोने शैर चंडी गड़ियां ए ननिया परियां चैस खेड़ इज ति मजूद ने एकेड तेगा और अर्नुमा गोईल जिखर हाड कॉनव 엄сть Junior Scandi स्कूल चंडी गड़ दि दस्वी जमादी मधे आर्थ्जनै ते ओना दी छोटीह पैन तारेनी गोईल सैकर्ड हाड कॉनवेंट Junior Scandi स्कूल सत्वी जमाद विच पढ़दी है तर रस्टी विच बहुत बहुत सवागता है तुसी दोना पहना नहीं ते कि परसिद जीड़ा गीज सी ओदे बोल ही बदल देते कि बेटा हमारा नाम कर गया कुछ ऐसा काम करेगा तो हुंते गीद जीड़ा बोल तुसी बदल देते आ गया कि बच्चियां हमारा नाम करेंगे ऐसा काम कर बहुत अच्छा लगता है कि हां लड़कियां क्योंकि लड़कों को ही प्रिविलेज मिलती है तो अगर आप कहीं से चंदिगर जैसे सिटी से अगर कोई लड़कियां ऐसे उंची जगा तक जाती हैं तो सब कोई not only parents and they feel very proud that they are doing good and they are doing good so Taranit Anu, how are the feelings? खुशी है तो भी होती है और सब लोगोंको भी अच्छा लगता है कि अच्छी हमारे शेहर से निकाल रहे हैं लड़कियां पर इंडिया को भी रेप्रेसरेंट करते हैं तो एक इंडिया की तरफ से भी होता है तो पिर पीर इंडिया वालों को भी अच्छा लगताए जर यहां चरवे को रहgilा नहें तो अरूमा तुसी यह क्षेडरी क्यों चुनियां अगी है हूर्स यह इसलिए स्टार्ट करी थी, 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 यह इसलिए स्टा प्राक्टिस करनी शुरू कर दी और फिर और इंप्रूब्मेंट हो गई खेलने में तुसी वड़ी सिस्टर नो देख के खेलना चुरू किता है कि हो और वी मानत कोई खडारी सी के एक खडारी चेस केड़ देगे महमी एद दान दी चेस कडारन बननेगा अधिया नहीं मैं तो इसी कोई देख के शुरू करी और मेरा तो कुछ जादा होता भी नहीं था कि पहले तो दीदी का ही होता है हमेशा कि यह टॉर्नमेंट जीत रहे है इसका टॉर्नमेंट अच्छा हो है मैं तो एक चोटी ऐसी खेलती रहती थी साथ में दीरे दीरे जब मैंने शुरू कर जा टॉर्नमेंट खेलना तो मेरा और भी अच्छा रिजल्ट आने लग गया तो फिर उससे आगे बढ़ते गए तो अरुनमेंट तो अरुनमेंट खेल चुक्किया गे और किने के मैडल ज सब्सक्राइब तो नाशनल के लिए सिलेक्ट होई जाती हूं तो रेप्रेजेंट चंदिग्ड़ और बाकि नाशनल लेवल पे भी पार्टिस्पिशन रहती है अच्छा रहता है इंट नाशनल पे अभी मैने दो मेडल जीते हैं एक चाइना में और एक तेली में तो रिसे चाइना, श्रीलंका, टुर्की, फिलिपीन, ब्राजील, एरान, यहां पे मतलब काफी अच्छा एक्सपिरिंस रहा हमारा, और दूसरी कंट्रीज के बच्चों को देखके भी हमें लगा कि वह कैसे प्राक्टिस कर रहे हैं, उनकी हमें तर्कीबे बता चली तो फिर उसके अक तर्डी हमें तक जरी सब तो जरी बेस्ट एचीवमेंट अगी है, ओखेड़ी हैं वो रिसेंटली अभी 2012 डिसेंबर में मेरा ब्राज आया एशिन स्कूल में वह बहुत टफ चांपियंशिप थी तो और काटेगी भी मेरी बड़ी हो गई थी अंडर 15 तो अंडर 15 गर्ल्स क तो जीतने में बहुत मेहनत लगी और उसके बाद बहुत अच्छा भी लगा तो तारे ने तुसी केड़े केड़े खेड़े खेड़े जा चुके गगए खेड़े जिए फाइनल टूर्नमेट खेड़े हैं तुसी मैंने टौकी, फिलिपीन, चायन, ब्राजील, एरान गई ह मेरे 10 international medals आया अभी तक और जिसे जो मेरा बैस था वो इंडिया में अडर 9 national champion बनी थी और फिलिपीन कई थी मेरे 4 medals आया थे, 2 gold, 2 silver, और अभी रिसेंटली भी मेरा इरान गई थी तो मेरा ब्रॉंज आया अडर 12 girls में तो जदो तुसी final match खेड़ दें, कोई भी match खेड़ दें, जड़ा समने एकडारी बैटा हूंदा, वोदे माइंड सेटर नो भी पढ़ दे है कि केड़ियां चल रहा गया है जड़ा है देखते हैं कि अपनी चाल चलने से पहले हम उसकी सोचते हैं कि जब मैं यह चलूंगी तो वो क्या चलेगा, तो ऐसे ऐसे आगे एक दो-दो moves और और देखते रहते हैं कि मैं यह चलूंगी फिर वो यह चलेगा, फिर एक लंबा variation बन दाता है तो फिर उसके कि कुई दंदा जादगर पल ऐसे बहुत सारे थे पर जैसे जब मैं मैं फिलिपीन्स में ने मैं लास्ट राउन खेला वो मेरा बहुत इंपोर्टन था जीतना जीतो तो फिर मेडल आता है पर हार जो तो फिर कुछ पी नहीं जीतने से तो सिल्वर आ रहा था या गोल का भी कर लेती तो भी मैं आउट हो जाती उस मेडल वाले उससे तो फिर उसके अंदर पूरा दम लगा के इतनी देर तक चला मैं जीती तो फिर आया तो औरनुमा जे वास्ते जस्ता हम बाकी गेम दी गयल करिए होकी, किरकट जा बैडमिंटन, टेबल टेंस उदे वास्ते देली प्रैक्टिस और तड़ा स्टैमना बहुत होना जुरूरी है कि चैस बिलकुल दमाग दी गेम है किया है, यह दि तुसी कि में प्रैक्टिस कर दे अगे जे ऐसा नहीं है कि चैस बिलकुल ही दिमाग ही गेम है, इसमें भी आपको थोड़ी फिजिकल फिटनेस मिंटेन करनी पड़ती है क्योंकि अच्छा सोचने के लिए आपकी बॉड़ी अगर तंदरुस्त हो तो अच्छा रहता है और प्रैक्टिस करने के लिए सौफट्वेर्स हैं, कॉम्प्यूटर सौफट्वेर्स हैं, बुक्स अवेलेबल हैं, और बहुत ही वास्ट गेम है चैस और इसकी अच्छा एंधर से लिए स्कूल से लेपस होता है वैसे बिलकुल खतम नहीं होता है और प्रैक्टिस ड्यूलर्ली करने पड़ती है ताकि आपकी विजिन स्ट्रॉंग रहे तो उस उस जड़ें किताब भाया है जाय खास की होंदा है किस तरन अच्छा स्टडी होना चाहिए मैथड की किस तरन अधर हूंदेने उनके अंदर जो सीनियर प्लियर्स हैं जैसे विश्वनाथ अननंद और उनके लेविल के प्लियर्स की गेम्स दी होती है तो उससे हमें उन्हें देखकर हमें या आइडिया मिलता है कि हाँ भी वो कैसा खेल रहे हैं तो उनको उनकी मूवस समझ कर हम अपनी गेम में लगा सकते हैं उनकी जो प्लान कर रहे हैं उनकी स्ट्राटेजी हम अपनी गेम में लगा सकते हैं वो सीखने को मिलता है और पजल होती हैं जो हमारे दिमाग को और शाप करती है तुसी के में तियारी कर दिया गया जै के एगड़ा टूर्णमेंट आगा एगड़ा मैच चाहे ते मैं जितना ही हागा हार हालत दे वेच इस तरह मेंटली जड़ा तुसी लेकर जान दे अपनी स जोच उनों के में फिर तुसी सही रूप जो खेड़ दे आगे उस खड़ारी नो रहों दा जतन कर देगे उदों दा दे मांच की चल रहे हैं जब खेड रहे होता है तब तो टेंशन होती है थोड़ी बहुत की ठीच चल रहे हैं की नहीं पर खुद कर पर कॉन्फिडेंस ह तो लो जिसन पहले खतम वो फूर्णार का उपने तो आप में चैनल के की चल रहो होती है तो इसकी अपनेंट गेलता है तो उसकी शुरूरी की लाइन दे है तो वह बहुता है यह रहे हैं चांगे की यह बहुत है जा आपको गठारी प१ sebछल गया जडा ऑप सूचना बर यह नो तुसे मिंटा जह रहा था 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 पांचात मुव किती आगे थे व आउट ऐसे काई हो हैं माचेस क्योंकि जब दूसरे वाले को लाइन नी आती वो वो अगर कोई गल्ती करते तो बस उसकी गेम उसरी टाइम खतम हो जाती है बस उसकी बास फिर अगर मैंने उस गल्ती को पकड़ लिया सही तरही के से तो फिर मैं उसरी टाइम जीत जाओंगी मतलब द गुए तो मैच हार जंदी अपर उस गुसे चो बाहर निकलोवास्ते आप ते आप ते केमें कंट्रोल कर दे गए अब थोड़ा मुश्किल तो होता ही है थोड़ी देर तक रहता है दिमाग में कि ये चल देती तो फिर ये जीत सकती थी फिर ये ड्रॉ और सकती थी भी तो अपने आपको अराम से चीनों संभालना होता है कि नहीं अब मैं बाकियों में अच्छा करूंगी अरुनमा तुसी एन अच्छा केड़ दे हागे जी पेरेंट्स ते बहुत खोशन गए कि साधिया लड़किया ने एड़ी दूर मंजल हासर कर लागे ते ज़दो तुसी दे दिन दा कर देश दी जो फिर अखीर मेडल में मिलदा गा देश दा चंडा लरांदा गा वह जड़े खुशी दे पल और के में असास कर देगे दूसरी उसमें वह एक अलगी फीलिंग होती है अपने लिए कुछ करना या और अपने देश के लिए कुछ करना दब लेहां हैं और हम इंडिया की जाकिट पहन कर एंडिया की जर्सी पहन कर वहां खड़े होते हैं अपने कंट्री को रेप्रेजेंट कर रहे होते हैं तो बहुत अच्छा लगता है तुस्य होन तक कोई 15-16 टूर्णमेंट खेले हैं? 15-16 से भी बहुत ज़ादा खेले हैं 15-16 स तो बहुत ज़ाद होगे, 50 क्रोस कर गया होगे, और इंटरनाशनल थोड़े कम खेले हैं, पांच छे तेज गेड़ है चेस्ट एक कुछ टाइम उन्दाइ के फिनिश करनी है जा इस टाइम दे वेच वेच वज़ अपनेंट ही और उन्हों होने है हाँ टाइम लिमिट होती है ऑर इकोल होती है और अपनेंट पास भी और हमारे पास भी। डेपेंड करते हें हम कान सा ट्रॉनमित खेल रहेढależ है जैसे फर्माट्स होते हमारे मनिके मिलते हैं त्राइन ओलावा जी ठारी मीरा हूँ यज़ा हाँ गोड़ के लिए हम भीज़ जी फुर्मेंग करती हो आपने आपको फिट टुकने के लिए और सुम्मिंग करती हूं और मुझे ड्राइंग करने में इंटरेस्ट रहता है किस तरह दी ड्राइंग कर देया तुसे? नॉमल से पेंटिंग, गाल रिंग उपने से कभी ठाइंग ज़िए कि ठोड़ा थुटकरने से तो फिर थोड़ी तरय थाइंग कर लिया अरणनोमात आड़े के होड़ी होड़ी के खेड थाइज शेट थाइज पने मीजिक पावड़ी है अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है कि कोई कहें कि हाँ ये लोग आ रहे हैं, यह नहीं है कि उनको मतब नीचा दिखाऊ या कुछ है कि उनके साथ घुल मिलके रहना होता है और अराम से बात करो कई बार ओवर कॉंफिज़न्स आजाता है आप में कि हम महान है या कुछ ऐसा कुछ नहीं होता और एकदम डाउंटोर्थ रहें कि अच्छा लगता है तो तारणी जो तुस्छी स्कूल चे जान दे आगे ताडी अ कि फिर अब दीदी को जानते हैं वो जादा वो सेम क्लास में बढ़ते हैं बट ऐसा जादा कुछ नहीं है कि हम लोग गोल सिस्टर्स दोनों सेमी हैं तो स्कूल में कदी ओनर किता गया था नो दोनों सिस्टर्स जोनों बकायदा तोरते के सदे स्कूल दे हीरो ने हाँ दोनाने ने टूर्नेमेट खेडे ने स्टे लेवल दे नेशनल लेवल दे इंटरनेशनल लेवल दे अगिन्ये की ओनर मिलिया गे एं बकायदा तोरते कि हाँ ये चंडी कड़ दीयां में ती और जानिया पर चानिया कुड़िया है गया गया था अभी 15 अगस्ट को जो फंक सब्सक्राइब अच्छान जानारए कि एन कुछ नहीं भी बना आपका तो कोई बात नहीं नहीं जोड़ों कोई मैज खेड़ें जाने टूर्नमेंट खेड़ें जाने चाहे स्टेट लेवल दी नैशनल दी गाल करी जाने इंटरनेशनल दी जड़ी प्रैक्टिस तुसी दोने पहना आपके भी खेड़ देयागे ज़े खान जी आपस में बैटके भी करते हैं और कोच हैं हमारे उनके साथ भी करते हैं कोच डेली में हैं तो इसले कम आते हैं बाके हम अपने आप आपस में करते हैं और सौफ़वेर्स हैं कॉम्प्यूर सौफ़वेर्स उसमें कर्च जादा कौन जित देगा कौन हार देगा कुछ भी हो सकता है किसी भी टाइम पर ऐसे जादा तो नहीं है बट अब दीदी की पढ़ाई जादा 10th हो गया है तो फिर में जादा महनद करने लगी हूं तो फिर मेरा बैटर हो गया किया कदी-कदी चड़ाओन वास्ते तो त अब आजा तो बोलती हूं कि मेरी रेटिंग उससे जादा होगी है मैं जादा खेलती हूं तो जितना गहलो उतती अच्छी आपकी रेटिंग परफॉमेंस बनती है तो फिर चड़ाती हूं वीच पीस में से बेटल होगी है कि चदो अपा मैं खेड दागे ज़ नेशनल ले वह बढ़े है? डिफरेंट ही है क्योंकि गेम तो वही है रूल्स वही है बस बलकि इंडिया में ज्यादा टफ रहता है क्योंकि इंडिया वही जादा महनत करते हैं तो बाहर भी जाए कर ना अगर जादा जो टफ कॉमपेटिशन देते हैं तो इंडियन नहीं होती है तो उनकी गेम में ऐसा कुछ पच्छल नहीं है सब सेम ही है हां कुछ एक दो मूव्स की बात होती है वो ब्रेन पे डिपेंड करता है कि आप कितना अच्छा सोच सते हो तो इस गेम दे विच्च सब तो जड़े खास है तो तुसी अपने केंग नो बचा के रखना के कवी नवी? अगर एक कुछ ना कुछ मर भी गया तो मतलब आपकी खेंग और कुई को खत्रा को होई जाता तो आप इवेंचुली हार जाते हो तो सब कोई बचा के रखना पड़ता है ते कर्च कदी ममी डैडी देनाली खेट आगे ममी डैडी नो भी रहाया गया है पापा पहले खेलते हैं ममा को तो नहीं आती है पापा को तो हरा देते हैं अच्छी जड़ी खेड है काफी दुमाग ही एगी ना माइंड सेट तनो रखना पेंदा ख्याल चे पड़ाई ते फे तनो काफी असान लग दी होएगी कि एडी अच्छी सत्रांच गेमा तो ही न हाँ थोड़ा बहुत लगता है कि जितनी जैसे बच्चे जो दो घंटे में याद कर लेते हैं उसके लिए हमें थोड़ा आधा घंटा कम लगते है पर ऐसे कहते हैं कि माच भी स्ट्रॉम हो जाती है लेकिन ज्यादा तो नहीं होती है क्योंकि उसके लिए भी प्राक्टिस ह बन चुकिए तड़े कौन है फैंड किस दे तुसी आगे केड़े चैस दे के कोई होर जड़े खडारी आगे ने उनननों तुसी लाइक कर दे के सारे स्पोर्ट्स परसंस तो जो अच्छे हैं वो हमें बताते हैं कि कैसे महनत और लगन के साथ आप जीच सकते हो तो चैस में तो कुनेरू हम पी है हमारी जो इंडिया की बेस्ट वुमन प्लेयर हैं वो बहुत भी आइडलाइज हर ते अरु तुसी पढ़ाई नो किना टाइम दे आगे और चैस नो किना टाइम दे आगे ते पढ़ाई को तो में जादा टाइम देती हूं और चैस दिन में एक घंटा खेल लेती हूं और तारी नो तुसी तो छोटे है किना टाइम के बराबर बराबर टाइम दे देगे वैसे तो जाता बराबर ही होता है बट कई बार थोड़ा कम भी मिल जाता है पढ़ाई को कि चैस में रोज 2-3 घंटे करती हूं पढ़ाई किस दिन कम होती है ज्यादा होत वो पढ़ाई पर डिपेंड करते हैं फिर बीस में से टॉर्निमेंट पर जाओ अगर तर्थ दिन की थुटी मार्ट स्कूल से तो फिर उसके नजर होता है कि वापस आओ तो एक दूस दिनों के लिए चैस को थोड़ी दिर साइड लाइन कर जाते हैं और पढ़ाई पर जादा तो कोच उतना इसका पाईगा जितना आप खुद सीख पाऊगे तो बुक्स होती है और आपटोप इसे लिए खेल सकते हो किसी और के साथ तो खुद भी होती है बहुत सारी चीज़ें जिसे हम लोग बुक्स में पजल सौल्फ करते हैं फिर लोगों की येम स्टड़ी करते जिसे खेलते हैं फिर ओपनिंग्स याद करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें होती है तो तुस्य की सोच आगए किस लेवल तक जाना आगए किस प्लेयर नो तुस्य अपने टार्गेट रखा कि मैं जिद्दा दे प्लेयर आगए ने विशव नाद अगए नाद अपने जिसे अभी तक अपने सारी ले का में जाना भी चेरी मीज बहुतिए ने यह बत्चे ब행ण चारी कि मसरह बत्या होती यह तो जास कता है कि यह तो मैं आगए वाल में सी not को बच्चे बन सकते हैं बच्चे बन नहीं पाते हैं जैसे बच्चों के लिए होते हैं FIDE Master और Candidate Master अभी मैं FIDE Master हूँ तो अभी मैं मैंनत करूंगी ताकि मैं आगे जाकर बड़े होकर कुछ International Master और Grand Master तो आपके अंको होते हैं कि इंडिया की इतने नंबर की प्लेयर हैं क्या आपको कैसे रेकोगनाइज करते हैं हमारी एक तो रेटिंग होती है तो इसके अगर्डिंग जैसे अभी मैं इंडिया में अंडर 12 गर्ल्स में में नंबर 2 हूं तो फिर एस्या में 4 हूं तो इस तरह हुमारी होते हैं रेटिंग के अगर्डिंग जैसे अभी मेरी एलो रेटिंग जिसे हम कहते हैं वो मेरी 16 63 है और रांकिंग अभी नाशनल में पीछे हो गई है ट्वेंटियथ 25 हो गई है इंटरनाशनल एशियन रांक भी उतनी है पापा तो आपके गवर्मनेंट जो में ममा क्या करते हैं ममा हाउस वाइफ तो आप उनकी मदद भी कर द दे आगे ममा नोई और वड़ी सिस्टर नोई दीदी को तो हम दीदी पर मेरी हल्प कर जाती है कभी यह में कुछ पूछ लू मैं उससे वो भी मुझसे कभी कभी कभाएट जैसे कभी उसको डाउट हो तो मुझस लेती है और गहर में तो जैसे हम लोग फर्स्ट और किसोच जिन्दगी चग्या की सोच यह नौन मेडेकल लेनी की सोच यह अभी तो उसके आगे क्या करनें इंजिनिरिंग करनी है और जाना है वो भी सोच उगी तो चैस नालनाली खेट दे जाओगे किस स्टेज ते आके के नहीं हूं जॉब साइड जाना जाएं जॉब नहीं बनाऊंगी अब अभी प्लस वान प्लस टो के लिए तो छोड़नी पड़ेगी क्योंकि नौन मेडिकल में महनत ही बहुत है उसके बाद एक बर कॉलेज में हो गए तो फिर वापस स्टार्ट कर देंगे खेलना ताकि हां मज़े के लिए स्टेट लेवल पर प्राइज आ सब्सक्राइब कोडियानों कोख्च मारन दा पाप कदूं खत्म होवेगा एदे पिछेता सब्सक्राइब समाज दोशी ते जिम्मियार है पर अरुनुमा ते तारनी वर्गयां होर नामवार ननियां पर यहनु वेके असी कद आपने तो पापी दाग तो के पोनकमाम अगे जागो पंजाब विच आज देली बस इन नहीं तुसी अपने कीम्ति सजा साधी इमेल आईडी अडिटर एट डेएड़नाइटनुम्स डॉट कॉम ते वी पे सक देओ हुन सानु देओ आगया तड़ा सारें दा बहुत बहुत तानुवाद खबरानाल जुड़े रहो दिन राद